नमस्कार दोस्तों, आज एक क्लास लेकर आए हैं दोस्तों जिसके अंदर हम सिर्फ और सिर्फ देखेंगे मनोविज्ञान के जो प्रमुख सिद्धांत है उनके बारे में। क्योंकि मित्रों आप सभी को मैं बता दूं कि कोई सा भी एग्जाम हो उनके अंदर आपको दो से तीन प्रश्न है जो सिद्धांतों से मिलते हैं और सिद्धांतों के पूछे जाते हैं कि प्रवर्तक या प्रतिपादक कौन है दोस्तों। तो आज इनके बारे में हम देखेंगे और लगभग आपके सामने में 50 से 60 सिद्धांत लेकर आऊंगा जिनसे बाहर आपको कोई सा भी पेपर हो इन सिद्धांतों के बाहर ये दो या तीन प्रश्न आपको नहीं मिलेंगे। मतलब आपके दो अंक आज की इस क्लास से मनोविज्ञान के कंप्लीट हो जाएंगे, इसलिए अंत तक मेरे साथ बने रहे। आप सभी का मैं स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Kuchaman online classes पर। जो नए साथी है वो चैनल को सब्सक्राइब करें और एक बार सभी मित्र वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम देखते हैं अधिगम के सिद्धांत। देखिए पहला सिद्धांत है प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत। किसने दिया था? थोरनडाइक ने। प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत थोरनडाइक ने दिया था। अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत आईपी पावलो, यानी अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत पावलो ने दिया था। क्रमबद्ध व्यवहार का सिद्धांत दिया था सी एल हल ने। क्रमबद्ध व्यवहार का सिद्धांत हल का सिद्धांत। अंतर्दृष्टि या सूझ का सिद्धांत, यह बहुत इंपॉर्टेंट सिद्धांत है, बहुत एग्जामों में आया भी है। कोहलर, मैक्स वर्दीमर और कोपका। तो अंतर्दृष्टि या सूझ का सिद्धांत दिया था कोहलर, मैक्स वर्दीमर और कोपका ने। नेक्स्ट है क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत, यह दिया था स्किनर ने, बी एफ स्किनर ने। क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत किसने दिया था? बी एफ स्किनर ने। सामाजिक अधिगम का सिद्धांत दिया था अल्बर्ट बांडुरा ने, और यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। सामाजिक अधिगम का सिद्धांत अल्बर्ट बांडुरा ने। सर्जनात्मक अधिगम का सिद्धांत, सर्जनात्मक अधिगम का सिद्धांत दिया था जेरोम ब्रूनर ने। इंपॉर्टेंट चीज है दोस्तों, सर्जनात्मक अधिगम सिद्धांत जेरोम ब्रूनर। आगे दोस्तों देखिए अधिगम का मानवतावादी सिद्धांत, सीधा एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है मानवतावादी सिद्धांत किसका है, तो मेस्लो का है दोस्तों। अधिगम का क्षेत्रीय सिद्धांत, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है मित्रों, अभी टिक लगा रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट है अधिगम का क्षेत्रीय सिद्धांत। कुर्ट लेविन या कुर्ट लेविन भी बहुत बार मिलता है एग्जाम में, तो क्षेत्रीय सिद्धांत किसका है? कुर्ट लेविन का। नेक्स्ट है अधिगम का सूचना प्रसाधन सिद्धांत कार्ल रोजर्स का, और यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है मित्रों इस बार। अधिगम का सूचना प्रसाधन सिद्धांत कार्ल रोजर्स का है। चिन्ह अधिगम का सिद्धांत, चिन्ह अधिगम का सिद्धांत एडवर्ड टोलमैन का है दोस्तों। चिन्ह अधिगम का सिद्धांत एडवर्ड टोलमैन। स्थानापन्न सिद्धांत है एडविन गुथरी का।
जो स्थानापन्न का सिद्धांत है वो किसका है? गुथरी का दोस्तों। अनुकरण द्वारा अधिगम या अनुकरण का सिद्धांत हेगर्टी का है दोस्तों। शाब्दिक अधिगम का सिद्धांत है आसुबेल का और इंपॉर्टेंट है दोस्तों। शाब्दिक अधिगम का सिद्धांत किसका है? आसुबेल का। आगे देखिए दोस्तों, नेक्स्ट है हमारा अधिगम सोपानकी सिद्धांत, ये रॉबर्ट गेने का है। अधिगम सोपानकी सिद्धांत किसका है? रॉबर्ट गेने का। अधिगम का सूक्ष्म सिद्धांत, ये इंपॉर्टेंट और है दोस्तों, कोहलर का है दोस्तों। अधिगम का सूक्ष्म सिद्धांत कोहलर का। आगे चलिए दोस्तों, ये थे अधिगम के सिद्धांत। अब हम देखेंगे अधिगम स्थानांतरण के सिद्धांत। अधिगम स्थानांतरण के कौन-कौन से सिद्धांत है? पहला है समान तत्वों का सिद्धांत, किसका है? थोरनडाइक का। यानी समान तत्वों का सिद्धांत किसने दिया था? थोरनडाइक ने दिया था। सामान्यीकरण का सिद्धांत सी एच जड़ ने दिया था दोस्तों। तो अधिगम स्थानांतरण के हम सिद्धांत देख रहे हैं, तो पहला है समान तत्वों का सिद्धांत थोरनडाइक का, सामान्यीकरण का सिद्धांत सी एच जड़ का, तीसरा है सामान्य तथा विशिष्ट तत्वों का सिद्धांत। सामान्य तथा विशिष्ट तत्वों का सिद्धांत दिया था स्पीयरमैन ने। किसने दिया था? स्पीयरमैन ने। मानसिक शक्ति का सिद्धांत, चौथा सिद्धांत कौन सा है? मानसिक शक्ति का सिद्धांत। यह है दोस्तों फैकल्टी साइकोलॉजिस्ट, और इंपॉर्टेंट भी है दोस्तों, आ सकता है इस बार। आगे गेस्टाल्ट सिद्धांत, तो गेस्टाल्ट सिद्धांत का तो वैसे भी आप सभी को पता है, मैक्स वर्दीमर और कोप का दोस्तों। आगे देखिए छठवां सिद्धांत है हमारे स्थानांतरण का, औपचारिक मानसिक प्रशिक्षण का सिद्धांत। औपचारिक मानसिक प्रशिक्षण का सिद्धांत यह है दोस्तों गेट्स का। और सातवां है स्थानांतरण का सिद्धांत, मूल्य अभिज्ञान का सिद्धांत, ये रिगर और बेगले का सिद्धांत है दोस्तों। तो ये सात सिद्धांत है हमारे जो है अधिगम स्थानांतरण के सिद्धांत। आगे चलिए और आगे देखिए अभिप्रेरणा के सिद्धांत दोस्तों। अभिप्रेरणा के सिद्धांत कौन-कौन से हैं? अभिप्रेरणा में पहला सिद्धांत है हमारा मनोविश्लेषण सिद्धांत। मनोविश्लेषण सिद्धांत और बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, और सिगमंड फ्रायड के द्वारा यह सिद्धांत दिया गया था। मूल प्रवृत्ति का सिद्धांत, मूल प्रवृत्ति का सिद्धांत किसने दिया था? मैकडूगल ने दिया था। इंपॉर्टेंट है दोनों के दोनों ही मित्रों। आगे चलिए, उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत व्यवहारवादियों ने दिया था दोस्तों। चौथा है व्यवहार के अधिगम का सिद्धांत, व्यवहार के अधिगम का सिद्धांत यह है सी एल हल का दोस्तों, और यह भी इंपॉर्टेंट है। आत्मसिद्धि सिद्धांत दिया था मेस्लो ने। आत्मसिद्धि सिद्धांत किसने दिया था? मेस्लो ने। अधिगम का क्षेत्रीय सिद्धांत कुर्ट लेविन, जो हमारे अधिगम में भी आया था दोस्तों, और अभिप्रेरणा का भी ये सिद्धांत है।
आगे है अभिप्रेरणा का शारीरिक सिद्धांत। अभिप्रेरणा का शारीरिक सिद्धांत दिया था क्रेचमर, सेल्डन, विलियम जेम्स और विलियम वुंट ने दोस्तों। तो ये हो गए हमारे अभिप्रेरणा के सिद्धांत। स्क्रीनशॉट ले लें जैसे जैसे है तो आप एग्जाम के समय क्या है कि आसानी से एक बार इनका रिवीजन कर सके। आगे चलिए और आगे देखते हैं हम व्यक्तित्व के सिद्धांत दोस्तों। व्यक्तित्व के सिद्धांतों में पहला है मनोविश्लेषण सिद्धांत। किसका है? सिगमंड फ्राइड का है दोस्तों। नव मनोविश्लेषणवादी सिद्धांत। अब यहां पे कंफ्यूज मत हो जाना, मनोविश्लेषण सिद्धांत तो फ्राइड का है, लेकिन नव जो नव मनोविश्लेषणवादी सिद्धांत है यह है युंग, एडलर, हार्नी और इरिक फ्रोम का दोस्तों। याद रखना इन चारों में से किसी एक का भी नाम एग्जाम में आ सकता है। जीवन अवधि उपागम, जीवन अवधि उपागम किसने दिया था? इरिक इरिक्सन ने दोस्तों। सील गुण उपागम किसने दिया था? आलपोर्ट व केटल ने। आरपोर्ट व केटेल ने दिया था सील गुण उपागम। मानवतावादी सिद्धांत किसने दिया था? मेस्लो ने। सामाजिक संज्ञानात्मक उपागम, सामाजिक संज्ञानात्मक उपागम दिया था अल्बर्ट बांडुरा व वाल्टर ने। अल्बर्ट बांडुरा व वाल्टर ने कौन सा दिया था? सामाजिक संज्ञानात्मक उपागम। आगे चलिए दोस्तों, आगे हैं प्रतिकारक या विश्लेषक सिद्धांत, इंपॉर्टेंट है, केटेल का है प्रतिकारक और विश्लेषक सिद्धांत। आगे हैं आत्म प्रत्यय या स्वयं प्रत्यय सिद्धांत, कार्ल रोजर्स, और अभी बता रहा हूं इंपॉर्टेंट है इस बार के लिए। शरीर गठन उपागम सिद्धांत, यानी शरीर गठन का सिद्धांत या शरीर गठन उपागम सिद्धांत, यह है क्रेचमर व सेल्डन का। किसका है? क्रेचमर व सेल्डन का। व्यक्तित्व का मांग सिद्धांत हेनरी व मुर्रे ने दिया था, इंपॉर्टेंट सिद्धांत है व्यक्तित्व मांग सिद्धांत, हेनरी व मुर्रे ने। आगे चलते हैं और बात करते हैं बुद्धि के सिद्धांतों की। और बुद्धि के सिद्धांत तो आप सभी को पता है, कोई सा भी आप फर्स्ट ग्रेड से लेकर थर्ड ग्रेड की भर्ती हो, टेट भर्ती हो, कोई सी भी शिक्षक भर्ती हो, उसके अंदर बुद्धि सिद्धांतों में से एक सिद्धांत सीधा पूछा जाता है दोस्तों। तो देखिए बुद्धि के सिद्धांत, पहला है बुद्धि का एक खंडीय सिद्धांत, ये किसने दिया था? अल्फ्रेड बीने ने। बुद्धि का एक खंडीय सिद्धांत अल्फ्रेड बीने। बुद्धि का द्विखंडीय सिद्धांत ये दिया था स्पीयरमैन ने, और बुद्धि का त्रिखंड सिद्धांत ये भी स्पीयरमैन ने। तो स्पीयरमैन ने दो सिद्धांत दिए थे, बुद्धि का द्विखंड सिद्धांत और बुद्धि का त्रिखंड सिद्धांत। अब त्रिआयामी आ जाए ना तो वहां पर स्पीयरमैन मत कर देना, क्योंकि नीचे आ जाएगा। आगे देखिए, बहुकारक सिद्धांत किसने दिया था?
थोरनडाइक ने। लेकिन बहुकारक के साथ यह भी आ सकता है मात्रा सिद्धांत। तो बहुकारक सिद्धांत और मात्रा सिद्धांत दोनों के दोनों किसने दिए थे? थोरनडाइक ने दिए थे। नेक्स्ट है हमारा प्रतिमान सिद्धांत, यह दिया था थॉमसन ने। प्रतिमान सिद्धांत किन्होंने दिया था? थॉमसन ने दिया था। नेक्स्ट है पदानुक्रमिक महत्व का सिद्धांत। पदानुक्रमिक महत्व का सिद्धांत दिया था सिरिल बर्ट व वर्मन ने। सिरिल बर्ट व वर्मन ने दोस्तों। आगे चलिए दोस्तों, आगे है हमारे समूह कारक सिद्धांत। समूह कारक सिद्धांत किसने दिया था? थर्स्टन ने। समूह कारक सिद्धांत इंपॉर्टेंट सिद्धांत है दोस्तों। आगे देखिए बहुमानसिक योग्यता का सिद्धांत। बहुमानसिक योग्यता का सिद्धांत दिया था केली ने। बुद्धि का ए व ब का सिद्धांत हेब ने दिया था दोस्तों। ये देखिए बुद्धि का त्रितंत्र का सिद्धांत। अब हमने स्पीयरमैन के देखा था त्रिखंड का सिद्धांत, लेकिन यह है त्रितंत्र का सिद्धांत। त्रितंत्र का बुद्धि का सिद्धांत दिया था स्टर्नबर्ग ने, तो याद रखना दोस्तों। इसी प्रकार देखिए बुद्धि का त्रिआयामी सिद्धांत, त्रिखंड सिद्धांत तो स्पीयरमैन ने दिया, लेकिन त्रिआयामी सिद्धांत दिया था गिलफोर्ड ने। तो त्रितंत्र की बात आ जाए तो स्टर्नबर्ग, त्रिआयामी की बात आ जाए तो गिलफोर्ड करना है। आगे देखिए बुद्धि का आश्रयजनक सिद्धांत दिया था ब्लूम ने, और बहुबुद्धि का सिद्धांत किसने दिया था? गार्डनर ने। और सबसे ज्यादा बुद्धि के सिद्धांतों में से पूछा जाने वाला सिद्धांत आपका यही है दोस्तों। आगे चलिए दोस्तों, आगे देखिए आधुनिक बुद्धि का सिद्धांत, यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुबुद्धि के साथ आधुनिक बुद्धि का सिद्धांत हेब व केटेल ने दिया था दोस्तों। संज्ञानात्मक या मानसिक बुद्धि का सिद्धांत दिया था जिन पियाजे ने। संज्ञानात्मक और मानसिक बुद्धि का सिद्धांत किसने दिया था? जिन पियाजे ने। इंपॉर्टेंट सिद्धांत है मित्रों। संकाय सिद्धांत दिया था किसने? रीड ने। त्रिअंशीय सिद्धांत आ गया ना, और त्रि लगा हुआ बुद्धि का त्रिअंशीय सिद्धांत दिया था जेपी गिलफोर्ड ने। और धारा प्रवाह तथा स्पष्ट सिद्धांत ये दिया था केटेल ने। तो ये है हमारे बुद्धि के सिद्धांत। स्क्रीनशॉट तो आप ले रहे हैं ना सभी साथी, वरना फिर से एक बार वीडियो चला के आप सभी के स्क्रीनशॉट जरूर ले लें। आगे चलिए दोस्तों, और आगे देखते हैं हम विकास के सिद्धांत। विकास के सिद्धांतों में पहला सिद्धांत है हमारा मनोलैंगिक सिद्धांत। मनोलैंगिक सिद्धांत दिया था सिगमंड फ्रायड ने। मनोसामाजिक विकास का मनोलैंगिक सिद्धांत तो सिगमंड फ्रायड है, यहाँ पे मनोलैंगिक है जबकि यहाँ पे मनोसामाजिक है। मनोसामाजिक सिद्धांत भी आता है, तो ये किसने दिया था मनोसामाजिक विकास का सिद्धांत? इरिक्सन ने। अब यहाँ पे देखिए सामाजिक अधिगम का सिद्धांत, अब यहाँ पे बहुत बार आ जाता है मनोसामाजिक अधिगम विकास सिद्धांत, तो वो इरिक्सन का है। और सामाजिक अधिगम का सिद्धांत किसका है? अल्बर्ट बांडुरा का।
परिपक्वता का सिद्धांत किसने दिया था? गेसेल ने दिया था दोस्तों। परिपक्वता का सिद्धांत गेसेल ने। संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया था जिन पियाजे ने। संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत जिन पियाजे। और नैतिक विकास का सिद्धांत कोहलबर्ग ने दिया था। तो यह है हमारे विकास के सिद्धांत दोस्तों। आगे चलते हैं और आगे देखते हैं हम भाषा विकास के सिद्धांत। भाषा विकास के तीन ही सिद्धांत हैं जो ज्यादातर एग्जामों में आए हुए हैं। पहला है अनुबंधन सिद्धांत जो दिया था पावलोव व स्किनर ने, सामाजिक अधिगम का सिद्धांत बांडुरा ने और भाषा विकास का सिद्धांत चोमस्की ने। जो भाषा विकास का सिद्धांत है ना चोमस्की द्वारा, ये इंपॉर्टेंट रहेगा, थोड़ा ध्यान से समझ लेना। भाषा विकास सिद्धांत चोमस्की का है। आगे चलते हैं और देखते हैं विस्मृति के सिद्धांत। विस्मृति के सिद्धांत में पहला है बाधा का सिद्धांत, यह दिया था मुलर व वुडवर्थ ने। जो हमारा पहला सिद्धांत है विस्मृति के सिद्धांत में बाधा का सिद्धांत, यह दिया था मुलर व वुडवर्थ ने। दमन का सिद्धांत दिया था सिगमंड फ्राइड ने। अनाभ्यास का सिद्धांत दिया था थोरनडाइक व एबिंगहास ने। अनाभ्यास का सिद्धांत किसने दिया था? थोरनडाइक व एबिंगहास ने दोस्तों। ये तीन है विस्मृति के सिद्धांत। अब बात करते हैं मित्रों आगे नैतिक विकास के सिद्धांतों की। नैतिक विकास के सिद्धांत ये बहुत इंपॉर्टेंट सिद्धांत रहते हैं दोस्तों, ध्यान से देखना। पहला है मनोविश्लेषण सिद्धांत, फ्राइड, जो हमने दो बार देख लिया है। पुनर्बलन का सिद्धांत किसने दिया था? स्किनर ने दिया था। अनुकरण का सिद्धांत बांडुरा व वाल्टर्स ने दिया था। नैतिक विकास का सिद्धांत जिन पियाजे ने दिया था। नैतिक, अब दोस्तों यहां पे देखिए नैतिक विकास का सिद्धांत और नैतिक विकास का सिद्धांत कोहलबर्ग ने भी नैतिक विकास का सिद्धांत दिया था। मनोसामाजिक विकास का सिद्धांत इरिक इरिक्सन ने दिया था और सबसे इंपॉर्टेंट सिद्धांत माना जाता है दोस्तों। तो दोस्तों ये थे हमारे इंपॉर्टेंट जो सिद्धांत है वो। एक बार कमेंट करके आप बता दें मेरे को कि ये सिद्धांत टॉपिक आपको कैसा लगा। आगे मित्रों एक क्लास में कल लेकर आऊंगा जिसके अंदर आपको मैं जो मेन मेन परिभाषाएं हैं वो आपके सामने रखने का प्रयास जरूर करूंगा। वीडियो को लाइक और अपने मित्रों के पास शेयर करें और नए साथी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।